आदरणीय अभिभावकगण, आप सभी को नमस्कार। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि भारत सरकार द्वारा 15 अक्टूबर से चरणबद्ध तरीके से विद्यालय प्रारंभ करने का प्लान किया जा रहा है। उसी के संदर्भ में गार्जियंसों से जो अभिभावकगण हैं उनसे सुझाव मांगे गए हैं कि क्या विद्यालय 15 अक्टूबर से प्रारंभ किया जाए या नहीं किया जाए, उसी के लिए आपके सुझाव आमंत्रित हैं। इसमें जो आपके सुझाव मांगे गए हैं उसमें मुख्य बिंदु क्या है? उसमें मुख्य बिंदु ये हैं, फर्स्ट तो जैसे आपको बताया गया था कि क्या विद्यालय 15 अक्टूबर से प्रारंभ करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, फर्स्ट पॉइंट ये था। सेकंड पॉइंट आता है आपका कि आप अपने बच्चे को विद्यालय भेजने के इच्छुक हैं या नहीं हैं, कि यदि विद्यालय ओपन होगा 15 अक्टूबर से यदि ओपन भी किया जाता है तो आप अपने बच्चे को विद्यालय भेजेंगे या नहीं भेजेंगे। थर्ड पॉइंट आता है कि यदि आप अपने बच्चे को विद्यालय भेजने के इच्छुक हैं तो सप्ताह में कितने दिन आप यदि भेजने के लिए इच्छुक हैं तब आप सप्ताह में कितने दिन बच्चे को विद्यालय भेजना चाहेंगे। फोर्थ पॉइंट था, और आप सप्ताह में आपने जितने भी दिन आप विद्यालय भेजना चाहें या सप्ताह में कि हाँ आप इतने दिन विद्यालय भेजने के लिए इच्छुक हैं तो उसमें से प्रत्येक दिन आप कितने घंटे चाहेंगे कि आपका बच्चा विद्यालय में रहे। ठीक, और आपका जो फाइव पॉइंट है, पॉइंट नंबर फाइव है कि स्कूल के जो ओपन होने पर है, स्कूल से आपकी क्या आशा रहेंगी या स्कूल से आपकी क्या आशाएँ हैं। इन पॉइंट्स में आपको सभी अभिभावक गणों को एक लिंक प्रोवाइड किया जाएगा। उस लिंक के थ्रू गूगल फॉर्म में है, गूगल फॉर्म में जैसे ही आप उस लिंक को क्लिक करेंगे तो वो कुछ इस तरीके से इंटरफेस आपके सामने ये खुल के आएगा। फर्स्ट है आपका name of the child studying in KV. ये केवी संगठन की ओर से डाटा मांगा जा रहा है और केवी संगठन जैसे कि हमारा भारत सरकार को वो ये डाटा प्रोवाइड कराएंगे कि name of the child studying in KV. तो आपके जो है नेम ऑफ द चाइल्ड, आपके बच्चे का क्या नाम है जो केंद्रीय विद्यालय में अध्ययन कर रहा है। आपको अपने बच्चे का यहाँ पे क्या है, बच्चे का यहाँ पे नेम फिल करना है। नेम फिल करने के बाद में सेकंड में जाएंगे आपका नेम ऑफ केवी, उसका केवी का क्या नाम है, जिससे आपका बच्चा यहाँ पे ये था कि हाँ भाई केवी का क्या नाम है, तो आपने क्या करना है बच्चे का नेम, सेकंड केवी का क्या नाम है, तो केवी का नाम आपके क्या है, खटीमा है, वहाँ पे आप खटीमा करेंगे कि KV Khatima. Name of the class and section of child, कि बच्चे की क्लास और सेक्शन कौन सा है वो आपको यहाँ पे डिटेल इसको फिल कर देनी है क्लास सेक्शन वाला बच्चे का। फिर आप यहाँ पे और एक चीज़ ध्यान रखना, ये अगर आप जो है कोई भी डिटेल जो आपका रेड ये साइन बना हुआ आ रहा है आप देख रहे हैं यहाँ पे, इसका मतलब ये डिटेल रिक्वायर्ड है। अगर आप इसको किसी भी डिटेल को स्किप करते हैं या छोड़ते हैं तब आपका फॉर्म सबमिट नहीं हो पाएगा, आपका रेस्पॉन्स सबमिट नहीं हो पाएगा। आपने देखा था फर्स्ट में क्या था, जो आपका सबसे फर्स्ट वाला था कि name of the child studying in KV, बच्चे का नाम था। सेकंड में क्या था, जो आपका विद्यालय है उसका नाम था, किस केवी में स्टडी कर रहा है। थर्ड में था आपका क्लास और सेक्शन कौन सा है। नेम ऑफ the parent, कि पेरेंट या गार्जियन जो भी बच्चे के हैं उनका क्या नाम है। आपको detail mobile number of parent, जो पेरेंट का मोबाइल नंबर है वो फिल करना है। रिलेशन विद द चाइल्ड, तो बच्चे से क्या रिलेशन है जो फिल कर रहे हैं, फादर है, मदर है या अदर कोई गार्जियन है, अंकल या कोई भी आप उसमें जी। और आगे था प्रोफेशन ऑफ फादर या गार्जियन, कि उनका जो प्रोफेशन है वो क्या है, वो सेंट्रल गवर्नमेंट के आपके केंद्र सरकार के कर्मचारी हैं या स्टेट गवर्नमेंट के कर्मचारी हैं, प्राइवेट जॉब हैं या वो अनएम्प्लॉयड है, ये वहाँ पे आपको उसमें से सेलेक्ट कर लेना है। प्रोफेशन ऑफ मदर ये और गार्जियन, तो यहाँ पे क्या था जो प्रोफेशन है ऑफ मदर एंड गार्जियन। ऊपर क्या था आप देख रहे थे यहाँ पे फादर या गार्जियन था, यहाँ पे क्या था मदर या गार्जियन का जो भी प्रोफेशन है वहाँ पे आप उसमें फिल करेंगे। Does the child have individual device, यहाँ पे ये था कि क्या आपके बच्चे के पास में उसका जो है इंडिविजुअल डिवाइस, इंडिविजुअल डिवाइस मतलब कि क्या बच्चे के पास उसी का बच्चे का ही फ़ोन है फॉर अटेंडिंग ऑनलाइन क्लास की, मतलब बच्चे के लिए स्पेशली, वो ना मम्मी का पापा का नहीं बल्कि बच्चे के पास में क्या है इंडिविजुअल, बच्चे के पास में ही वो बच्चे के लिए ही है स्पेशली एक मोबाइल। यहाँ पे आपको यस या नो में करना है। अगर वो मोबाइल पेरेंट का है और घर में सभी उसी मोबाइल से, बच्चा भी उसी क्लास से, कई बार होता है कि पेरेंट के ही मोबाइल है मैक्सिमम अगर यहाँ पे देखा जाए तो, और उसमें पेरेंट जब बाहर चले जाते हैं तो बच्चों के साथ में प्रॉब्लम होती है, तो बच्चों के पास में पर्सनली फ़ोन बच्चों का नहीं होता है। तो बच्चों को यदि पर्सनल फ़ोन नहीं है, आपको डाटा जो है ना, एक चीज़ ध्यान रखें, डाटा जो है आपको क्या है वो करेक्ट डाटा प्रोवाइड कराना है, उसमें रियल डाटा उसमें आप करेक्ट डाटा ही प्रोवाइड कराइएगा। तो यहाँ पे आप यस, अगर बच्चे का पर्सनली मोबाइल है तो यस कीजिएगा, अदरवाइज आप नो करेंगे। Name of the device available with child for online classes, कि जो आपकी डिवाइस है अवेलेबल है विद चाइल्ड, जो बच्चे के पास में है फॉर ऑनलाइन क्लासेज, वो क्या है, बच्चा जो है किस क्लास से, लैपटॉप से क्लास अटेंड कर रहा है या क्लास ज्वाइन कर रहा है मोबाइल से, या कोई डिवाइस नहीं है, ठीक। तो आपने यहाँ पे ये सारी चीज़ें डिटेल। नेक्स्ट आपका are you willing to send your child to school, यहाँ पे ये मेन पॉइंट आता है कि क्या आप अपने बच्चे को स्कूल भेजने के लिए इच्छुक हैं। तो मैं आपसे बार बार बोल रहा हूँ, अपना करेक्ट डाटा, कोई प्रेशर नहीं है आपके ऊपर, कोई किसी भी टाइप का। आप वहाँ पे यदि आप अपने बच्चे को जो आपको मतलब अपने आप में लग रहा है, अगर आप इच्छुक हैं तो आप यस कीजिएगा, और यदि आपको लग रहा है कि बच्चे की सेफ्टी पर्पज़ से आप थोड़े से भी इच्छुक नहीं है तो आप नो कीजिएगा। ऐसी कोई भी बाउंडेशन नहीं है पूरे फॉर्म में कि आपको यस करना है या नो करना है। आपके जो इच्छुक है वो वहाँ पर आप यस या नो में आप कर सकते हैं, ठीक।
If yes, यदि आप क्या इच्छुक हैं date from which you are willing to send your ward to Vidyalaya, यहाँ पे ये जो विद्यालय है अगर आप इच्छुक हैं तो date from which you willing to send, वो डेट दीजिएगा कि हाँ आप कब से बच्चे को विद्यालय भेजने के लिए इच्छुक हैं, subject to permission of the state authorities. और यहाँ पे क्या आता है, यहाँ पे जो दिया हुआ था कि हाँ जो आपके स्टेट है, स्टेट के बाद में क्या था वो तो सेंट्रल गवर्नमेंट का था, फिर स्टेट अथॉरिटीज़ है उसकी परमिशन है या नहीं है, वो सारी चीज़ भी उसमें मैटर करेगा। नेक्स्ट आप देख रहे थे if you how many days, if sorry if yes how many days in a week. यदि आपका यस है कि हाँ आप बच्चे को भेजने के लिए इच्छुक हैं और इतनी डेट से, तो आप जो उसमें एक वीक में लगभग कितने डेज भेजने के लिए आप बच्चे को इच्छुक होंगे, वहाँ पे आप डेज लिख दीजिएगा। यदि आप चाहें कि हाँ मेरा बच्चा, कुछ गार्जियन चाहें कि हाँ भाई हमारा बच्चा वीक में संडे ऑफ रहता है कि सिक्स डेज जाए, तो आप सिक्स डेज आपके इच्छुक हैं, फाइव डेज आप वहाँ पे फिल करेंगे। नेक्स्ट आपका how many hours per day, और प्रत्येक दिन आप बच्चे को अगर स्कूल खुलता है, ओपन भी होता है, तो आप बच्चे को कितने घंटे चाहेंगे कि हाँ बच्चा इतने घंटे स्कूल जाए। स्टार्टिंग में ये ये वाली सारी चीज़ें। Expectations from school on re-opening, जो स्कूल रीओपन होने के लिए जा रहा है तो आपकी जो है स्कूल से क्या एक्सपेक्टेशन रहेंगी, आपको ये सारे पॉइंट्स इसमें फिल करने हैं। कोई भी पॉइंट आपको स्किप नहीं करना है। अगर आप पॉइंट स्किप करेंगे तो आपका ये जो गूगल फॉर्म है ये आपका सबमिट नहीं हो पाएगा। आप सारे पॉइंट्स फिल करके उसको सबमिट कीजिएगा। और सबमिट करने के लिए ये जो है स्कूल में ऐसे नहीं है, लगभग सभी parents के लिए आपका ये कंपलसरी है, आपको सभी parents को ये डाटा प्रोवाइड कराना है स्कूल में। और ध्यान रहे कि ये जो है आपके जो रेस्पॉन्स इसमें सबमिट किए जा सकते हैं, ये मात्र आपका जो है 11 तारीख तक ही, 11 अक्टूबर तक ही आप रेस्पॉन्स उसमें सबमिट कर सकते हैं। तो कोशिश कीजिएगा कि आप 10 अक्टूबर तक ही वो सारे रेस्पॉन्स सबमिट कर दें। आपको लिंक प्रोवाइड कराया जा रहा है, उस लिंक के थ्रू आपने वीडियो में समझा कि किस टाइप से आपको फिल करना है। जी, आप उस लिंक को प्रोवाइड करा के और उसका स्क्रीनशॉट लास्ट में जब आप सबमिट करें, आप स्क्रीनशॉट भी भेज सकते हैं कि हाँ हमने बच्चे का रेस्पॉन्स सबमिट कर दिया है या अपना रेस्पॉन्स सबमिट कर दिया है। जिसके भी आप बच्चे के पेरेंट हैं आप ग्रुप में सेंड कर सकते हैं। और यदि कोई बच्चा भी आपका सेंड कर रहा है तो कोशिश रहे कि।